सोनापुर नामक गाँव में अंजलि अपनी माँ के साथ रहती थी। अंजलि के पिता का निधन उसके बचपन में ही हो गया था। अंजलि की माँ जैसे तैसे करके अपना और अपनी बेटी का गुजारा कर रही थी। अंजलि अब बड़ी हो गई थी और वो बहुत ही सुंदर और सुशील थी। वो बहुत किस्मत वाला होगा बेटी, जिसका ब्याह तेरे साथ होगा। तू क्यों सपने देखती रहती है और मुझे भी दिखाती रहती है? हम लोगों के पास किसी को देने के लिए कुछ नहीं है, इसीलिए भूल जा कि मेरी शादी होने वाली है। मुझे तो बस तेरा ख्याल रखना है। अरे हाँ माँ, याद आया, गांव के सरपंच की बेटी की शादी है, उसने काम के लिए मुझे घर पर बुलाया है। हाँ हाँ बेटा, मुझे याद है। देख चली जा, वो लोग बड़े लोग हैं, वहां पर आराम से काम करना। मैंने सुना है कि सरपंच की बेटी बड़ी ही नकचढ़ी है, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा हो जाती है। कोई बात नहीं माँ, परसों तो उसकी शादी है, फिर वो चली जाएगी। अंजलि सरपंच के घर पहुंच जाती है। वहां पर शादी की रौनक देखते ही बन रही थी। सरपंचनी ने अंजलि को रसोई के काम के लिए बुलाया हुआ था। वो गर्मा गर्म पकौड़े लेकर सरपंच की बेटी के पास जाती है। अंजलि, तुझे यहाँ किसने बुलाया? मालकिन ने मुझे दो दिन पहले ही बोल दिया था कि तुम्हारी शादी है, आकर रसोई के काम निपटा देना। सरपंच की बेटी गुस्से में चिल्ला चिल्ला कर अपनी माँ को वहां बुलाती है, क्योंकि वो बिल्कुल भी सुंदर नहीं थी और अंजलि बहुत सुंदर थी, इसीलिए वो अंजलि से बहुत चिढ़ती थी। क्या हुआ बेटी? अंजलि के हाथों में बहुत स्वाद है। मैंने तो उसको इसलिए बुला लिया कि सब मेहमानों को स्वादिष्ट भोजन मिल सके। माँ, तुम्हें पता है ना कि आज मेरे ससुराल वाले भी आने वाले हैं। अगर उन्होंने अंजलि को देख लिया तो? कैसी बातें कर रही हो बेटी, भला वो अंजलि को क्यों पसंद करेंगे? तुम बेवजह ही डर रही हो और मैं अंजलि को मना कर दूंगी, वो रसोई से बाहर नहीं आएगी। अरे हाँ, मैं तो बिल्कुल भूल ही गई थी। भला ये गरीब, इसे कौन पसंद करेगा? शक्ल अच्छी होने से कुछ नहीं होता। ये तो इतनी गरीब है, इसकी कभी शादी भी नहीं होगी। ये सुनकर अंजलि को बहुत बुरा लगता है और वो, मुझे तुमसे कभी जलन नहीं हुई कि तुम इतने अमीर घर में हो, तुम्हें सब सुख सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन तुम्हें मेरे बारे में इस तरह नहीं बोलना चाहिए। हर लड़की का अरमान होता है, उसी तरह मेरे भी कुछ अरमान हैं। <laughs> तुझ गरीब के भी अरमान हैं। तूने क्या सोचा हुआ है कि तेरी शादी चांद पर होगी? चांद पर से छोड़, तेरी शादी धरती पर भी नहीं होगी। <laughs> मुझे माफ़ करना मालकिन, लेकिन मैं यहाँ काम नहीं करूँगी। और हाँ, देख लेना तुम, मेरी शादी चाँद पर होगी। रोती हुई अंजलि वहाँ से घर की तरफ़ आ जाती है कि तभी रास्ते में पड़ने वाली नदी के किनारे बैठकर वो रोने लगती है। वहाँ से एक लड़का गुजर रहा था। वो अंजलि को रोते हुए देखता है तो वहीं पेड़ के पास छुपकर उसे ध्यान से देखने लगता है।
कितनी सुंदर लड़की है ये। क्या दुख होगा इसे जो इस तरह रो रही है? क्या मैं इससे जाकर पूछूँ? नहीं नहीं, पहले मैं देखता हूँ ये कौन है और कहाँ रहती है।
अंजलि का जब रो रो कर मन हल्का हो जाता है तो वो घर की तरफ़ चल देती है और वो लड़का भी उसका पीछा करता है। वो उसके घर को देख लेता है। तभी वो उसके घर के पीछे बनी हुई एक छोटी सी खिड़की के पास जाकर खड़ा हो जाता है। अरे अंजलि, क्या हुआ बेटा? तू इतनी जल्दी कैसे आ गई? और ये तेरी आँखें इतनी लाल क्यों है? अंजलि अपने माँ के गले लगकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। क्या हुआ अंजलि? कुछ तो बोल बेटा, मेरा दिल घबरा रहा है। अब मैं कभी सरपंच के घर काम करने के लिए नहीं जाऊँगी माँ। उसकी बेटी ने आज मेरी बहुत बेइज्जती की, मुझे गरीब होने के ताने दिए और यहाँ तक भी कहा कि इस धरती पर कोई भी तुझसे शादी नहीं करेगा। <laughs> माँ। बेटा, वो बड़े लोग हैं, उनकी बातों का बुरा नहीं मानना चाहिए और तुझे तो पता ही है कि उनकी बेटी कितनी घमंडी है। नहीं माँ, मुझे अब इस गाँव में भी नहीं रहना। तू मेरे साथ शहर चल, मैं वहाँ पर काम करूँगी और हम लोग फिर वहाँ पर खुशी खुशी रहेंगे। बेटा, बोलना जितना आसान होता है, करना उतना ही मुश्किल। चल, पहले तो मुँह हाथ धो ले, पानी पी ले, थोड़ा मन को शांत कर ले, फिर आराम से सोचना क्या गलत है, क्या सही है। अंजलि मुँह धोने के लिए चली जाती है। बाहर खड़ा वो लड़का जिसका नाम शमशेर सिंह था और वो एक जादूगर भी था, उसे अंजलि बहुत अच्छी लगती है। तभी वो जादू से एक गुलाब का फूल और एक हीरे की अंगूठी ले आता है और उसे घर के अंदर रखी हुई चारपाई के ऊपर रख देता है। अंजलि की माँ अंजलि के लिए खाना लेने के लिए चली जाती है। अंजलि मुँह धोकर आती है तो उसे चारपाई पर वो गुलाब और अंगूठी मिलती है। वो उसे उठाकर देखने लगती है और हैरान हो जाती है। माँ, इधर आओ, देखो तो, यहाँ पर कोई ये गुलाब का फूल और हीरे की अंगूठी रखकर गया है।
पागल हो गई है क्या? भला कोई हीरे की अंगूठी यहाँ रख जाएगा? और तेरे और मेरे सिवा घर पर है ही कौन? घर का दरवाज़ा भी बंद है। पर जब उसकी माँ देखती है तो हैरान हो जाती है कि वो तो सचमुच में हीरे की अंगूठी थी। दोनों माँ बेटी भी डर जाती है कि कहीं किसी ने हमारे ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगाने के लिए तो ये अंगूठी घर पर नहीं रखी है। रात हो जाती है, लेकिन अंजलि की आँखों के सामने वो अंगूठी और गुलाब का फूल घूम रहा था। कहाँ से आई होगी ये अंगूठी? क्या ये जादुई अंगूठी है? ऐसा ख्याल आते ही अंजलि उठकर बैठ जाती है और अंगूठी को रगड़ने लगती है, लेकिन ना उसमें से कोई जिन बाहर आता है, ना कोई परी। पता नहीं कहाँ से आई है ये अंगूठी। अगले दिन सुबह अंजलि और उसकी माँ वो अंगूठी जोहरी को दिखाने जाती है तो पता चलता है कि वो तो असली हीरा है, जिसकी कीमत लाखों रुपए है। तभी शमशेर सिंह देखता है कि दोनों माँ बेटी जोहरी की दुकान पर गई है। फिर वो देखता है कि वो अंगूठी उन्होंने बेची नहीं, अपने साथ लेकर आ गए। अंजलि और उसकी माँ जैसे ही घर का दरवाज़ा खोलते हैं तो वो हैरान हो जाते हैं कि सारे घर में सुंदर सुंदर कपड़े और सामान रखा हुआ था। ये देखकर अब तो दोनों माँ बेटी बुरी तरह डर जाती हैं और डरते डरते सामान को देखने लगती हैं। ये सब क्या हो रहा है अंजलि? समझ नहीं आ रहा है कि ये सब कुछ असली है या छलावा। माँ, मैं भी आपकी ही तरह हैरान हूँ। मुझे भी समझ नहीं आ रहा। तभी अंजलि की नज़र वहाँ पर रखी हुई एक चिट्ठी पर पड़ती है। चिट्ठी में, इन सब चीज़ों को देखकर हैरान मत हो। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं ज़िंदगी भर दे सकता हूँ। मैं तुम्हें बहुत खुश रखूँगा। तुम्हारी सब इच्छाएँ पूरी करूँगा। यहाँ तक कि माँ भी हमारे साथ ही रहेगी। मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? अंजलि आकर अपनी माँ को चिट्ठी में लिखी सारी बात बता देती है। ये काम ज़रूर किसी भूत का होगा, तभी तो हमारे पीछे से ये सब कुछ होता है। मैं आज ही तेरी नज़र उतारूँगी। माँ बेटी को इस तरह घबराया हुआ देखकर शमशेर सिंह वहाँ आ जाता है।
आप दोनों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नाम शमशेर है और मैं कोई भूत नहीं हूँ, मैं एक जादूगर हूँ। मैंने अंजलि को रोते हुए देखा और फिर मैंने आप दोनों की बातें सुनी। मैं तो बस आपसे यहाँ अंजलि का हाथ मांगने आया हूँ।
बेटा, मैं ऐसे कैसे अपनी बेटी का हाथ तुझे दे दूँ? मैं तो तेरे बारे में कुछ भी नहीं जानती।
मैंने अभी तो बताया कि मैं एक जादूगर हूँ। मेरे माता पिता का निधन बहुत समय पहले ही हो गया था। मेरे पिताजी भी बहुत बड़े जादूगर थे। ये विद्या मैंने उन्हीं से सीखी है। मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं अंजलि को बहुत खुश रखूँगा। बस आप एक बारी शादी के लिए हाँ कर दो।
अंजलि की माँ शमशेर सिंह से समय मांगती है और शमशेर सिंह वहाँ से चला जाता है। तभी पड़ोसन अंजलि के घर आती है और वहाँ पर इतना कीमती सामान देखकर सारे गाँव में इसकी चर्चा कर देती है। सभी लोग अंजलि और उसकी माँ के ऊपर उंगलियाँ उठाने लगते हैं और उधर आज सरपंच की बेटी की शादी भी थी। उसकी कुछ सहेलियाँ उसे बताती हैं कि किसी ने अंजलि को बहुत सारे तोहफे दिए हैं और उससे शादी करना चाहता है। ये सुनकर सरपंच की लड़की जल भुन जाती है और दुल्हन के रूप में ही वो अंजलि के घर पहुँच जाती है। वहाँ पर रखा हुआ बेशकीमती सामान देखकर उसकी आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। कौन है वो जो इस चुड़ैल से शादी कर रहा है? तुम यहाँ क्यों आई हो? तुमने तो कहा था कि धरती पर कोई भी मुझसे शादी नहीं करेगा। देख रही हो तुम? मैं अभी भी कहती हूँ, जिसने भी ये तुम्हें सामान दिया है देख लेना, वो तुम जैसी भिखारन से कभी शादी नहीं करेगा। देखो बेटा, तुम लोग बहुत अमीर लोग हो, तुम अपनी शादी का मंडप छोड़कर आई हो, ये बहुत बुरी बात है। जाओ बेटी जाओ, तुम्हारे पिताजी को अगर पता चल गया तो वो हमें बहुत परेशान करेंगे। तभी शमशेर सिंह वहाँ आ जाता है।
माना कि तुम बहुत अमीर होगी, लेकिन तुम्हारा दिल बहुत ही गरीबों वाला है। तुम एक ऐसी लड़की से चिढ़ गई जिसके सर पर ना तो बाप का साया था और वो इतनी गरीब थी कि तुम्हारे घर काम करने के लिए आती थी। और क्या कहा था तुमने, इस धरती पर कोई भी ऐसा नहीं है जो कि इससे शादी करेगा। धरती की तो बात छोड़ो, मैं अंजलि से चाँद पर शादी करूँगा और सारे गाँव के सामने करूँगा।
ये सुनकर अंजलि की माँ और अंजलि जादूगर की तरफ़ देखते हैं।
मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ अंजलि, और भगवान के लिए मुझे मना मत करना, क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और हमेशा तुम्हें खुश रखूँगा।
सरपंच की बेटी अंजलि की तरफ़ देख रही थी। अंजलि भी शमशेर को हाँ कर देती है और फिर शमशेर जल्दी से अपने जादू से एक सुंदर सा सितारों से बना लहंगा देता है। अंजलि बहुत सुंदर लग रही थी कि तभी शमशेर सारे गाँव वालों को जादू से चाँद पर लेकर जाता है और वहाँ धूमधाम से अंजलि के साथ शादी करता है। फिर सब गाँव वालों को वही चाँद पर दावत भी देता है। अंजलि मन ही मन सोचती है कि उसने तो मज़ाक में कहा था कि वो चाँद पर शादी करेगी, ये तो सचमुच में हो गई।